आज हम पढ़ेंगे क्लास 7 सब्चेक्ट हिंदी पार्ट 10 पार्ट का नाम है बने और विखरी इस पार्ट के लिए खाग है मुहम्मद अश्रफ खान इस पार्ट में एकांगी विधा से परिचे कराए गया है तो सबसे पहली प्रथम द्रश क्या है आएए मिस पार्ट को रीट करते हैं और समझते हैं प्रथम द्रश रास्ति का द्रश गुरु अपनी सिस्ष के साथ चले जा रहे हैं क्यों कौंद चली जा रहे हैं ।। रास्ते का द्रश्य है और गुरू अपने सिस्वस्ट के साथ चले जा रहे हैं। तो शिस्वस्ट सबसे पहले क्या बोलता है? हापटे हुए बस गुरू जी अब और नहीं चला जाता हुं। क्या बोलते हैं मुस्क्रा कर सिस्स्स्स फिर बोलता है गुरु जी हम सबसे ही पहले चल रहे हैं जब और नहीं चला जाता प्यास के कारण कंड्ट रहे हैं और इसा बोलकर बैठ जाता है कंड्ट मतलब गला सुख BRI powinique फिर गुरु बोलते हैं बस हम लोगों को सनमार्व की सिक्षा देने निकले हैं आराम करने के लिए नहीं साधना की मार्व में ऐसी कटनाईयां आती ही हैं धैरे वर सायम से इनको जीतना होगा संतों को सुक्सिविदाओं की अफिक्षा नहीं करने चाहिए गुरु क्या बताते हैं कि हम लोग किसलिए निकले हैं सनमार्व मतलब की लोगों को सत्ति की राह सही राह दिखाने के लिए निकले हैं और तो हम ऐसे में कटनाईयां आएंगी तो हमें धैरे वर सायम से इनको जीतना है सिस सिस क्या बोलते हैं सत्त है, गुरुजी किन्तु इस समय प्यास के कारण प्राण व्याकुल हो रहे हैं, आखों पर हाथ का छत्त तान कर एक और ध्यान से देखता है, उससे क्या बोलता है, कि प्यास के कारण प्राण व्याकुल हो रहे हैं, और क्या करता है, आखों पर हाथ का छत्त, मतलब हाथो को तान कर ध्यान से देखता है लगता है कोई व्यक्ति धर आ रहा है पूच कर देखूं सायद कोई उपाय हो सके एक व्यक्ति सम्मुक आता है मतलब सामने से आता है एक व्यक्ति सिस्स भाई क्या इधर कहीं कुआ या सरोबर होगा जहां प्यास मुझाई जा सके शिस्स बोलत जाता है और मुह कहता हुआ चला जाता है सिस्स गुरु जी यह व्यक्ति तो बड़ा सब निकला सिस्स गुरु जी से बोलता है गुरु हॉले से मुस्करा देते हैं सिस्स फिर से इधर उधर देखने लगता है सिस्स अचानक प्रसनता से गुरु जी सिस्स क्या बोलते हैं अचानक प्रसनता से गुरु जी यह देखिए एक महला सिर पर घड़ा रखे इधर ही आ रही है और महला का प्रवेश होता है सिस्स बहन थोड़ा सा जल मिलेगा प्यास के कारण बुरा हाल है सिस्स महला से बोलता है महला उपेक्छा से गड़ा मेरा कुए से जल मैंने भरा तो मैं क्यों दे दूँ जाओ खुद निकालो और पियो आज सी कहीं के महला ऐसा बोलती है फ्रसनता सिस्स बोलता है लेकिन कुए कहा है इतना ही बता दो सिस्स महला से पूचता है महला यह जानना तुम्हारा काम है मेरा नहीं यह इतना बोलकर महला जाने लगती है सिस्स अरे सुनो महला चली जाती है मतलब सिस्स बोलता है अरे सुनो लेकिन महला चली जाती है सिस हाथ उठाए महला को रोकने की स्थिती में कुछ छड़ खड़ा रह जाता है फिर गुरू की ओर मुड़कर देखता है और गुरू हुस्करा देते है सिस उफ ऐसे आदमी तो कहीं नहीं देखे इतने असब इतने आविनी सिस ऐसा बोलता है गुरू गुरू पुत्र शंसार में हर तरह की लोग हैं उनके वैभार भी अलग अलग हैं कोई भला है कोई बुरा है तुम्हें इतना अधीर नहीं होना चाहिए हो सकता है कोई भला मानस मिल जाए और इतने में क्या होता है एक व्यक्ति का प्रवेश रेशमी पगड़ी, मौतियों की माला, कीमती जूतियां और सुन्दर रेशमी बस्त पहने एक व्यक्ति प्रवेश करता है जो सामंत जैसा प्रतीब होता है फिर आगे सिस्थ स्वागत यह कोई सज्जन पुरुस मालूम होता है सिस्थ क्या सुचता है कोई सज्जन पुरुस मालूम होता है प्रकट महानुवा हम भूख प्यास से बेहाल है संध्या हो रही है, कहीं आसरे नहीं मिल रहा है आपकी कृपा हो जाए, तो हम लोगों की कश्ट दूर हो जाए सिस्थ ब्यक्ति से बोलता है व्यक्ति दौनों के सिर से पैर तक गूर कर व्यक्ति क्या करता है दौनों को सिर से पैर तक गूर कर फिर बोलता है क्या मैंने कोई धर्मसाला खोल रखी है या तुम्हारा ठेका ले रखा है तुम जैसे साधु सन्यासियों की हमारी गाउं में कोई आवश्यक्ता नहीं, कहीं और आश्रे ढूडो और वह इतना बोलकर वह व्यक्ति चला जाता है सिस्स, गुरू जी एक दो की बात नहीं है, पूरा गाउं ही ऐसा है ऐसे असिस्ट और कुरूर आदमी कहीं नहीं देखे अग आज तो खुले आसमान के नीचे राद बितानी पड़ेगी और सिस्स सिर पकड़ कर बैठ जाता है फिल दूसरा सिस्स, दूसरा सिस्स क्या है सिस्स सामान समेट कर पोटली वांध रहा है और गुरू सांत मुद्रा में बैठे हैं दूसरा द्रश गुरू, आओ पुत्र चलने से पूर प्रातना कर लें गुरू बोलते हैं और दौनों प्रातना की मुद्रा में बैठ जाते हैं गुरू, हे इस्वर हमारी गलतियों को छमा कर हमें सत्पत पर बढ़ने की सक्ति दें असत अन्याय चल दो इस से दूर रखें हमारे हिर्दय में करुना संतोस प्रेम सहिशुनता और बिनै भर दें गुरु एक बाग कह लेते हैं तो सिस पीछे से उसे दोहरा जाता है गुरु हे इश्वर इन गाउबासियों पर कृपा करना ये सदा इसी गाउँ में बने रहे सिस यह क्या गुरु जी आप इन असभ्यों के बने रहने की प्रात्ना कर रहे हैं गुरु उसे सांत रहने का संकेत करते हैं सिस असंतुष्ट होकर चुप रहे जाता है, गुरु उसे लेकर चले जाते हैं, उसके बाद तीसरा दिस, तीसरा द्रस्व क्या है, गुरु और सिस यात्रा पर हैं, सिस हाफ रहा है, और बारवार पसीना पहुच रहा है, गुरू के इस अंकेत की प्रतिक्षा कर रहा है कि कब बैठने की कहें और उसे विश्राम मिल सके। गुरू कहते हैं पुत्र ठक गए हो तो विश्राम कर लें। हाँ गुरू जी मैं बहुत ठक गया हूं। दौनों वैट चाते हैं। कुछ चनवाद नैपत से हर्स मिस्रित कॉलाहल उभरता है। नैपत मतलब पास से ही कॉलाहल मतलब थोड़ी सोर सरावा की आवाज आती है। बहुत से लोग मंच पर आते हैं और बारी बारी से गुरू के चरण स्पर्स करते हैं। एक व्यक्ति आप जैसे साधू पुर्सों का हमारे गाओं में आगमन हुआ, हम धन्न हो गए। एक व्यक्ति बोलता है। दूसरा व्यक्ति आपकी चरण इस पर्स से हमारे पाप धुल गए। दूसरा व्यक्ति बोलता है। क्रें अच्छरच से उन्हें ताक्ता रहे जाता है। गुरु के मुख पर सदयेख मनंस्कान फिली रहती है। मतलब SS पहले देखा से उन्हें कि ऊन्हें रास्ती में महिला मिली तो उस ने ऐसे वे अइंशने गैक्ति मिला। पुछने भी ऐसा वेभाल किया लेकिन जब वो देखता है कि एक व्यक्ति आता है दूसरा व्यक्ति आता है गुरुजी के चरण स्पर्स करते हैं और बोलते हैं कि आपके स्पर्स से हमारे पाप दुल गए तो सिस्स उन्हें अच्रश से उन्हें ताकता रह जाता है मतलब दे कर आएं थके हुंगी गाउं चल कर थोड़ा विश्राम कर लें तीसरा वेक्ति बोलता है सभी वेक्ति सम्वेत शवर में हाँ- हाँ- महराज- चल कर अपनी- चरन रज्छ से हमारा गाउं- पवित्र कर दें सभी वेक्ति मिलकर क्या बोलते हैं एक साथ हिक्षवर में कि हां हां महराज चल कर अपनी चरण रज से मितलों अपनी चरणों से हमारा गाउं पवित्र कर दें गुरू तुम सबकी यही एक्षा है तो चलो गुरू जी इंके साथ बूलते हैं और चलते हैं चौथा दर्श्र क्या है गुरू और सिस जाने की तैयारी कर रहे हैं सिस अत्यंत प्रसंद दिखाई पढ़ रहा है गुरू आव पुत्र चलने की पूर प्रातना कर लें गुरू क्या बूलते हैं आव पुत्र चलने की पूर प्रातना कर लें और दोनों प्रातना की मुद्र में बैश्टते हैं दौनों कौन सिस्ट दौनों सिस्ट हे इस्वर हमारी गलतियों कुछ हमा कर हमें शत्पत पर बढ़ने की सकती रहें असत्त अन्याय च्हेल द्वेश से दूर्डरक हमारे हदाय में करुणा संतुष प्रेम और सहुष्णता और बिनाय भर दें और सिस्ट पीछे पीछे दोहराता जाता है गुरू हे इस इस गाउं के लोग अतियांत सब बहुर सुसीर हैं इन्हें सारी संसार में दिखरा दें सिस्ट गुरू जी सिस बीच में बोलते हैं गुरू जी तो क्या बोलते हैं गुरू चुप रहने का संकेत करते हैं लेकिन सिस फिर भी कहता जाता है सिस अब अग्या छमा करें मतलब कि हमने आपके अग्या नहीं मानी वो छमा करें गुरू जी मैं समझ नहीं पा रहा हूँ जिन लोगों ने आपके साथ बुरा भ्यवार किया आप ने उनके बने रहने की प्रात्ना की और जिन लोगों ने हमारा आदर सत्कार किया उनके लिए यह साप गुरू अभी तुम्हारा ज्यान और साथना पूर नहीं हुई है पुत्र तुम समझते नहीं मैंने उन असब और स्वार्थी लोगों के एक जगए बने रहने की प्रात्ना इसलिए की कि अगर समाज में ऐसे बेक्ति फैलेंगे तो अपनी कुसंस्कृती का प्रचार करेंगे अपने रंग में रंग कर ये सारे समाज को भरष्ट कर देंगे किन्तु यदि अच्छे व्यक्ति समाज में फैलेंगे तो वे अपने साथ, निस्वर्थ, सिवाभाव, करणा, दयाप और प्रेमादी सद्गुरों का प्रसार करेंगे इसलिए मैंने इन गावालों के सारे संसार में विखर जाने की प्रात्ना की गुरु सिस्यों को समझाते हैं आप सत्त कहते हैं गुरुदेव एक सिस्यों से भी गुरु जी की बातों को सही मानकर भाव मैं हां बोलते हैं गुरु आओ अब हम आगे की यात्रा पर चलें और दोनों चले जाते हैं और परदा गिरता है तो आपने इस लेसन में देखा कि कि इस प्रकार वरूने शेक्षियां को सही राज पर चलेगी, सीख जालोगी